Hi everybody, welcome back to my channel. मैं हूं अनुज, आपका फ्रेंड। दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं एक ट्रांसलेशन जो कि उसको बनाते समय हमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि गलती करते हैं। ये रहा आपके स्क्रीन पे। मैं आपको पाँच साल से जानता हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसका जो ट्रांसलेशन है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में लोग बना देते हैं टाइम को दर्शा करके। जैसे ये बोलते हैं कि IknowyouforfiveYears, IknowyouforfiveYears. दोस्तों मैं आपको बता दूं ये बिल्कुल ही गलत है। कुछ लोग बोल देते हैं IhaveBeenKnowingYouForFiveYears, ये भी बिल्कुल गलत है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हैव, ये आप जो देख रहे हो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, इसमें आप नोइंग नो में आईएनजी फॉर्म नहीं लगा सकते हो, ठीक है, बिल्कुल गलत हो जाएगा। आईएनजी फॉर्म लगता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ नहीं लगता है, नो में लगता है, बट जहाँ पे लगता है उसका अर्थ अलग हो जाता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं इसका जो करेक्ट, जिसका जो करेक्ट ट्रांसलेशन है ये दोस्तों होता है IhaveKnownYouForFiveYears. ये बनेगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, ना कि प्रेजेंट इंडेफिनिट, ना कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में। ये बनेगा आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में बनेगा, ऑलराइट। और यही सही है दोस्तों, यही सही है। मैं आपको फिर से बता देता हूँ, मैं आपको पाँच साल से जानता हूँ या मैं आपको दो हज़ार पाँच से जानता हूँ। So I have known you since two thousand and five, okay, मैं आपको दो हज़ार पाँच से जानता हूँ, मैं आपको पाँच साल से जानता हूँ। IhaveKnownYouForFiveYears, यानी subject plus have plus past participle form लगाना है, यानी मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। क्लियर? देन आपको फॉर सिंस लगाना है as per the time reference. Clear? ज़्यादा जानने के लिए इस, इस प्रेजेंट परफेक्ट के कितने यूजेस हैं, तो मेरा एक टेंस का प्लेलिस्ट है जिसमें मैंने बताया है, काफ़ी अच्छे से बताया है, तो आप उस वीडियो को देख लें, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, कि ये कैसे बन रहा है। तो आपको पता चल जाएगा कि प्रेजेंट परफेक्ट के कितने यूजेस हैं। क्लियर? सो मिलते हैं एक नए वीडियो में। Till then take care, bye bye.